मंत्री जी से मिलिये में आज आपको बता दे कि राजस्थान विधान सभाग के नेता प्रतिपक्ष गुलाप चंद कटारिया से आपको मिलवाते हैं उनसे जुरान खास बाच्छीत की है हमारे सवताता संजे वर्माने राजस्थान में कॉंग्रेस की सरकार बने हुए लगवग नो महा हो गए और नो महा में कॉंग्रेस का दावा है कि उन्होंने तमाम आम जनता के लिए काम की हमारे साथ इस समय मौजूद है नेता प्रतिपक्ष गुलाप चंद कटारिया जो बिधान सभा में राजस्थान में कि मैं सबसे सीनियर बिधायक भी है और पूर मंत्री भी है उनसे बात करते हैं राजस्तन सरकार और गहलोत मुक्य मंत्री जिस तरह से कह रहे हैं कि उन्होंने बेरोजगारों के लिए बहता पिच्चतर परसेंट आरक्शन नोक्री तमाम वाइदे जनता के बीच में कर रहे भी है जो बेरोजगार हैं तो वो सुची झाली कर दें कि किस जिले में उन्होंने कितने दिये जो विदानसभगा का क्वश्चन था उसमें तो यह सरकार के आने के बाद कोई nई स्विकर्ती नहीं निकली जो कुछ जो पिछली बार की जो सरकार की सुक्रिती थी जो जबकि बेरोजगार तो 17 लाग शादिक हैं। नहीं देंगे तब तो मुझे समझ में आ जाएगा कि आपने बिना स्वार्थ को इनके साद मिलाए हैं। तकराब का मामला हो, जनता को इसका कोई लाब नहीं मिल रहा है। आप देखना हैं कि निकायपणचा added चुनाब मैं और विधान साअब चुनाब मैं कॉंग्रेस के मास्टर इस्टोक से कॉंग्रेस को कितना फायदा हो पाता है। और बीजेपी कॉंग्रेस को कितना डिफीट दे पाती है जो चुना प्रणाओं के बाद ही तेह हो पाएगा कैमरा परशन नितेश के साथ संजय वर्मा आर नाइन टीवी जैपूर